दोस्तों, कैसे हैं आप? आज की वीडियो में मैं आपको Potentiometer के बारे में थोड़ा सा डिटेल से बताना चाहूँगा। Potentiometer जिसे Volume tone या फिर वॉल्यूम स्विच भी कहा जाता है, इसके कई सारे नाम हैं। आपको इस वीडियो में थोड़ा सा डिटेल से मैं बताना चाहूँगा कि ये किस तरीके से काम करता है और इसके पीछे कुछ नंबर्स लिखे रहते हैं कि हंड्रेड फाइव जो भी है नंबर्स लिखे रहते हैं, उनका क्या काम है या फिर ये नंबर्स क्यों लिखे रहते हैं। और ये भी बताना चाहूँगा कि ये किस तरीके से वर्क करता है, इसके अंदर का पूरा इसको खोल के इसके फंक्शन को आपको दिखाना चाहूँगा और भी डिटेल से मैं अपने हिसाब से बताना चाहूँगा। जो भी मुझे एक्सपीरियंस है उस एक्सपीरियंस को आपके साथ शेयर करूँगा ताकि आप लोगों को भी थोड़ा सा डिटेल से सीखने को मिले, बिल्कुल साधारण भाषा में, बिल्कुल मेरी वाली लैंग्वेज में, ताकि आप लोगों के मन में कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। मैं वीडियो पे सरल और साधारण भाषा का इस्तेमाल करता हूँ। मेरा मानना है जो भी मेरी वीडियो पे आए वो कुछ ना कुछ सीखे जरूर जाए। जरूर नहीं कि उसने कोई डिग्री ली हो या फिर वो कोई मैकेनिक हो या फिर वो कुछ भी हो, बस सीखने वाला होना चाहिए, आए और कुछ ना कुछ सीख के जाए। अब यहाँ पर जिस टॉपिक पर मैं बात कर रहा हूँ वो है हमारा Potentiometer. इसके कई सारे नाम हैं। इसका नाम है volume tone, tone, volume switch, potentiometer, variable resistance, preset और भी कई सारे इसके नाम हैं। अब मैं आपको बताना चाहूंगा ये क्या काम करता है। वैसे तो आपको पता होगा ये क्या काम करता है, लेकिन जिन्हें नहीं पता थोड़ा डिटेल से मैं बताता हूँ। असल में वॉल्यूम को बढ़ाने या फिर घटाने का काम करता है। इसे कई जगह पर रेगुलेटर के तौर पे लिया जाता है। जैसे कि मैं आपको दिखाना चाहूंगा, ये देखिए, ये एक रेगुलेटर है। ज्यादातर आपने इसे फैन वगैरह में लगा हुआ देखा होगा या फिर रेडियो पे भी आपने देखा होगा। रेडियो पे ये वॉल्यूम स्विच और ऑन ऑफ का काम करता है। ये दो इसमें जुड़े हुए हैं, ये ऑन ऑफ वाला स्विच इसके पीछे जुड़ा हुआ है और ये वॉल्यूम वाला। अब बात करते हैं फैन में। फैन में एक तो ये ऑन ऑफ का काम करता है और दूसरा यहाँ पर ये स्पीड कंट्रोल का काम करता है। बस फैन पे इसमें ट्रैक वगैरह लगा के इसको थोड़ा सा अलग टेक्नोलॉजी यहाँ पर इस्तेमाल करी जाती है, तब यहाँ पर रेगुलेटर का काम करता है। लेकिन ये जो है ये वॉल्यूम का यहाँ पर टोन या फिर ये Potentiometer है। सबसे पहले मैं उस टॉपिक पर बात करूंगा जिस टॉपिक पर ये वीडियो मेरी खासकर बनी हुई है। अक्सर वॉल्यूम स्विच के पीछे आपने कुछ ना कुछ नंबर्स लिखे हुए देखे होंगे जो कि कुछ रेजिस्टेंस की वैल्यू टाइप की आपको दिखती है, बी हंड्रेड के, बी हंड्रेड के, एंड यहाँ पर इस पे लिखा हुआ नहीं, टू फिफ्टी के करके लिखा हुआ है, थोड़ा सा मिटा हुआ भी लग रहा है, टू फिफ्टी के इसमें लिखा हुआ है, ये भी हंड्रेड के है। तो इस तरीके से कई सारे नंबर हमारे वॉल्यूम स्विच के पीछे लिखे हुए रहते हैं। तो ये क्यों लिखे हुए रहते हैं थोड़ा सा मैं डिटेल से बताऊंगा, उसके बाद मैं इसको आपको थोड़ा सा और प्रैक्टिकली समझाऊंगा कि ये क्यों होते हैं। असल में वॉल्यूम स्विच के पीछे जो नंबर लिखे रहते हैं ये रेजिस्टेंस की वैल्यू इसमें लिखी रहती है। कोई चीज बताना चाहूंगा, रेजिस्टेंस कई प्रकार के होते हैं। एक नॉर्मल रेजिस्टेंस जो आप किसी भी सर्किट में आप नॉर्मली देख सकते हैं, कुछ इस प्रकार का दिखता है रेजिस्टेंस। यही नहीं, रेजिस्टेंस की एक और कैटेगरी है जिसे variable resistance या फिर preset या फिर Potentiometer कहा जाता है। ये रेजिस्टेंस के ही एक फैमिली का हिस्सा है।
और इसकी वैल्यू हमेशा रेजिस्टेंस की तरह यहाँ पर लिखी जाती है। अब आप कहेंगे कि यहाँ पर रेजिस्टेंस की तरह इसकी वैल्यू लिखी है तो यहाँ पर कैसे हम माने कि रेजिस्टेंस ही है। अब थोड़ा सा और डिटेल में आपको ले चलूंगा। सबसे पहले तो आपको बता दूं, अगर इसमें 100 के लिखा है तो ये 100 किलो ओम्स का एक रेजिस्टेंस है, लेकिन ये फिक्स नहीं होता है, ये variable resistance की कैटेगरी में आता है, यानी कि इसकी वैल्यू को आप घटा या फिर बढ़ा सकते हैं। मैक्सिमम जो इसकी वैल्यू है वो है 100 किलो ओम्स, मिनिमम 0 है, 10 ओम्स बना सकते हैं इसको आप बना सकते हैं, 100 ओम्स, 200, 300, 400 या 1 किलो ओम्स भी से आप बना सकते हैं वेरिएबल, यानी कि इसकी जो वैल्यू है इसको हम इस टोन के माध्यम से घटा या फिर बढ़ा सकते हैं। मैक्सिमम इसको 100 के तक रख सकते हैं और मिनिमम आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, तो इसलिए इसको वेरिएबल कहा जाता है, इसकी एक फिक्स वैल्यू नहीं रहती है। लेकिन इसकी फिक्स वैल्यू जो होती है ये सिर्फ दो ही आपको पॉइंट्स पे देखने के लिए मिलती है। जो इसका जो बीच का पॉइंट रहता है ये आपका वेरिएबल का काम करता है। मैं आपको सबसे पहले इसकी वैल्यू में दिखाना चाहूँगा, उसके बाद इसको खोल के दिखाऊंगा कि ये किस टेक्नोलॉजी पे काम करता है। देखिए, सबसे पहले मैं मल्टीमीटर को, ये अगर 100 के का है तो मल्टीमीटर को लगभग हम 100 किलो ओम्स पे रखेंगे। यहाँ पर 100 किलो ओम्स का कोई ऑप्शन नहीं है, मैक्सिमम 200 किलो ओम्स तक का है। इस पॉइंट, इस सेक्शन में 200 किलो ओम्स तक की रेजिस्टेंस को चेक किया जाता है। तो यहाँ पर देखिए, ये हमारा ब्लैक प्रोब और ये हमारा रेड प्रोब, किसी को भी, भले आप रेड प्रोब इस तरफ को रख लीजिए, भले आप ब्लैक प्रोब को रख लीजिए, कहीं पे भी रख लेना है। तो यहाँ पर अगर आपका ये potentiometer बिल्कुल सही हालत में है तो इसको चेक करने के लिए आप सबसे पहले मल्टीमीटर के दोनों प्रोब्स को फर्स्ट और लास्ट में लगा लीजिए। जो यहाँ पर वैल्यू लिखी है वो आपको यहाँ पर दिख जाएगी। तो सबसे पहले आपको इसकी वैल्यू दिखाता हूँ, फिर मैं आपको बीच के पिन का काम बताता हूँ। देखिए यहाँ पर आ, ये डुअल चैनल पे है, ये सिंगल चैनल पे है। तो ये कई टाइप के आते हैं। ये सिंगल चैनल पे है, इसमें सिर्फ तीन मिलेंगे। ये डुअल चैनल पे है, तीन एक चैनल को Control करता है, तीन एक चैनल को Control करता है। तो यहाँ पर बात एक ही है, ये लेफ्ट राइट के लिए दिया गया है। अब यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हम चेक करेंगे, थोड़ा तस, थोड़ा सा तसल्ली से और ध्यान से देखिएगा, वीडियो को स्किप इस वक्त मत कीजिएगा। और हाँ, अगर सीखना चाहते हो तो वीडियो को पूरा जरूर देखना, आधी अधूरी जानकारी लेके जाएंगे तो ये आज के किसी भी काम की नहीं है। तो ये देखिए, तो ये जो है 100 किलो ओम्स भले यहाँ पर लिखा हो, लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पर दिखा रहा है 103। ये आपके मल्टीमीटर का फॉल्ट भी हो सकता है और यहाँ पर इसका फॉल्ट भी हो सकता है। लेकिन एक चीज़ बता दूं, अगर आपको यहाँ पर 100 किलो ओम्स लिखा हुआ मिल रहा है तो ये फिक्स 100 किलो ओम्स नहीं दिखाता है किसी भी सूरत में, थोड़ा सा बढ़ के या फिर थोड़ा सा घट के दिखाता है। कभी कभी 98 किलो ओम्स दिखा देता है, कभी कभी 100 से ऊपर भी दिखाता है। लेकिन हम इसको बिल्कुल सही मानेंगे। आप भले इसको भी चेक कीजिएगा, दूसरे वालों को भी चेक करके दिखाता हूँ, इसमें भी आपको फिक्स वैल्यू नहीं दिखाई देगी।
इसको भी आपको घट के या बढ़ के दिखाई देगी। देखिए 107 इसमें दिखा रहा है। इस वक्त ये बीच का जो टोन है ये बिल्कुल भी काम नहीं करता है। जब हम इसकी पूरी वैल्यू चेक करते हैं, जो फर्स्ट और लास्ट की पिन पे जब हम लगा के चेक करते हैं तो ये फिक्स वैल्यू यहाँ पर देता है। लेकिन बीच का पिन अभी आपको मैं दिखाऊंगा किस तरीके से वर्क करता है। देखिए अभी आपको दिखा रहा हूँ, ये घटेगी बढ़ेगी कुछ नहीं, इसकी वैल्यू बिल्कुल फिक्स रहेगी। अब यहाँ पर सबसे लास्ट वाली पिन से हटा के मैं इसको बीच वाली पिन पे अटैच कर लेता हूँ तो इसकी वैल्यू फिक्स नहीं आ रही है। अब हम इसकी वैल्यू को अपने हिसाब से घटा या फिर बढ़ा सकते हैं। देखिए इस तरीके से, ये देखिए 19। देखिए यहाँ पर भी एक चीज़ है, अगर मैं इसको बढ़ा रहा हूँ तो इसकी वैल्यू घट रही है और घटा रहा हूँ तो इसकी वैल्यू बढ़ने लगेगी। वो क्यों? क्योंकि यहाँ पर इस तरीके से वर्क करता है। अगर इस वाले को हम इस तरफ रखेंगे तो फिर सीधे सीधे हाथ पे वर्क करेगा। देखिए सबसे पहले इसको मैं जीरो में रख लेता हूँ। ये देखिए जीरो हो गया। अब हम इसकी वैल्यू को अपने हिसाब से बढ़ा या फिर घटा सकते हैं। देखिए थोड़ा थोड़ा मैं बढ़ाते रहूँगा तो इसकी वैल्यू आप देखते रहिएगा। ये देखिए 3 5 7 8, देखिए अभी ये वन, वन किलो ओम का बन गया। अभी क्या ना ये 3 किलो ओम का बन गया और ये 9 15 16। ये देखो अपने हिसाब से इसकी वैल्यू आप घटाए बढ़ाए। जैसे आपको 50k का रेजिस्टेंस चाहिए तो यहाँ पर देखिए इसको 50 पे सेट कर लीजिए, ये 50 किलो ओम्स का बन गया। बिल्कुल इसको आपने छेड़ना नहीं है, बस इन दोनों पिन पे आप यहाँ पर कनेक्शन कर लीजिए। 50 किलो ओम्स की रेजिस्टेंस की वैल्यू आप यहाँ से ले सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ ये बीच का जो नोब है ये कैसे काम करता है। उससे पहले आपको मैं दूसरी ये वाली अलग वैल्यू की रेजिस्टेंस चेक करवाना चाहूँगा। ये वाली जिसमें मेरे ख्याल से 250 करीब इसमें वैल्यू आ रही थी, देखते हैं 250 है तो इसको ऊपर सेट करते हैं। देखिए 250 नहीं बता रहा, बल्कि ये 214 करीब करीब दिखा रहा है। 250 इसमें लेके 214 15 बता रहा है, तो इतना भी कम से कम चल जाता है। अब मैं इसके अंदर का पूरा फंक्शन आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से वर्क करता है। इसको खोलने के लिए आप इस तरीके, और हाँ इसको रिपेयर भी किया जा सकता है। कभी काफ़ी बार जो वॉल्यूम Potentiometer होते हैं ना, वो एम्पलीफायर पे कर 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 सा साउंड करने लग जाते हैं इस तरीके घुमाने पे। इस तरीके से आप इसको रिपेयर भी कर सकते हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से इसको रिपेयर आप कर सकते हैं। पहले इसकी हम टेक्नोलॉजी को समझते हैं। इसको हम इसके चारों लॉक को हम ऊपर को उठा के खोल लेते हैं इस तरीके से। फाइनली ये लॉक हमारे खुल चुके हैं। थोड़ा सा सावधानी से करने हैं। देखिए अब इसको उठा लीजिए और इसको अलग कर लीजिए। ये देखिएगा यहाँ पर ये खुल चुका है। ये देखिएगा ये अलग हो गया और ये अलग हो गया। यहाँ पर देखिएगा, थोड़ा सा ध्यान से यहाँ पर देखना है और समझना है। यहाँ पर एक कार्बन के मेटल का फील्ड है पूरा ये ये देखिए कार्बन टाइप का ये मेटल है पूरा, इसका फील्ड है। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर देखिए ये जो ब्रश है, ये जो वाइपर कह सकते हैं आप, इसको ब्रश कह सकते हैं, वाइपर, चलिए वाइपर कह के चलता हूँ, मुझे प्रॉपर इसका नाम नहीं पता, अगर आपको पता है तो बिल्कुल आप कमेंट कर सकते हैं। मैं भी ये वाइपर मैं इसे बोलता हूँ। तो ये जो वाइपर है इसके टॉप में देखिए एक यहाँ पर एक पॉइंट लगा हुआ है, देख सकते हैं आप। देखिए ये जो है यहाँ पर देखिए इस तरीके से घूमता है, इस पे यहाँ पर यहाँ से यहाँ तक घूमता है। ये जो घूमता है तो जिस जिस एरिया में ये जाता है उस उस एरिया की ये वैल्यू देता है। अगर मैं आपको बताऊं, देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक ये और ये दो पिन ये फील्ड से जुड़ी हुई रहती हैं। इसका जो अंतिम छोर है ये है, जो मेन रेजिस्टेंस जो होता है इन दोनों का होता है। देखिए अगर ये हंड्रेड किलो ओम्स यहाँ पर अगर इसकी वैल्यू है तो देखिए यहाँ से यहाँ तक की जो ये रेजिस्टेंस है, ये कार्बन के जो ये पट्टी बनी हुई है, इसका जो रेजिस्टेंस है वो हंड्रेड किलो ओम्स है। देखिए मैं आपको दिखाना चाहूँगा, सॉरी ये हंड्रेड किलो ओम्स का नहीं है, बल्कि ये हमारा टू फिफ्टी किलो ओम्स का रेजिस्टेंस है, क्योंकि मैंने अभी इसको ओपन किया हुआ है। इसका जो मेटल का बॉडी है इसमें, हाँ टू फिफ्टी के यहाँ है, तो ये टू फिफ्टी किलो ओम्स का है, हंड्रेड किलो ओम्स का हमारा ये था। तो अब इसकी वैल्यू मैं आपको ऐसे दिखाना चाहूँगा, ऐसे देखिएगा मल्टीमीटर के यहाँ पे स्क्रीन पे। देखिए सबसे पहले इसका वैल्यू हम लास्ट तक का चेक करते हैं, तो ये हमारा कितना है, दो सौ चौदह किलो ओम्स का ये रेजिस्टेंस है। अब यहाँ पर देखिए ये जो वाइपर है ये किस तरीके से वर्क करता है, ये बीच की पिन से वाइपर जुड़ा रहता है और जब ये इस तरीके से वर्क करता है, देखिए ये रेजिस्टेंस की चेंज हो रही है, देखिए चेंज हो रही है ना, चेंज हो रही है। ये देखिए इस तरीके से जब जितना ही वाइपर घूमता है उस तरीके से रेजिस्टेंस चेंज होते रहता है। देखिए इस तरीके से हो रहा है ना। यहाँ पर देखिए यहाँ तक का रेजिस्टेंस कितना है, जैसे यहाँ तक का देखिए यहाँ पर का रेजिस्टेंस हम मैक्सिमम जो रेजिस्टेंस है यहाँ का कितना है, यहाँ पर का हम रेजिस्टेंस क्लियर कर लेता हूँ। तो यहाँ कर यहाँ पर तक का जो रेजिस्टेंस है हमारा दो सौ सोलह है। दो सौ सोलह का आप आधा कर लीजिए, करीब कभी करीब करीब एक सौ आठ। तो यहाँ पर देखिए ये जो यहाँ से चला ये सेंटर तक का एक सौ आठ करीब होना चाहिए, सेंटर पर का एक सौ आठ करीब होना चाहिए। एक सौ चौबीस बता रहा, हल्का सा यहाँ को करेंगे एक सौ आठ करीब आएगा। देखिए यहाँ पर सेंटर माने कि यहाँ पर एक सौ आठ कहाँ पे आ रहा है, यहाँ पर करीब आ रहा है एक सौ आठ, ये एक सौ यहाँ पर करीब आ रहा है एक सौ आठ, यहाँ पर करीब एक सौ आठ आ रहा है इधर तक का। तो इस तरीके से जब वाइपर हमारा घूमता है इस फील्ड पे, तो जहां पर वाइपर की नोब पहुंचती है वहां तक का रेजिस्टेंस आपको देता है। तो इसी तरीके से जितना ज्यादा रेजिस्टेंस होगा उतनी कम वॉल्यूम इसकी होगी, और जितना कम रेजिस्टेंस होगा उतनी ज्यादा वॉल्यूम देगा। अब इस तरीके को थोड़ा सा और ध्यान से समझ सकते हैं। देखिए जब आप वॉल्यूम बढ़ाते हैं तो उस वक्त रेजिस्टेंस, अगर आपने ये वॉल्यूम जो potentiometer का ये जो वॉल्यूम इसके द्वारा हम समझते हैं, अब ये बिल्कुल अगर बिल्कुल लास्ट पे है तो ये बिल्कुल ऑफ है। जैसे जैसे हम इसको बढ़ा रहे हैं तो इसका रेजिस्टेंस अभी बहुत ज़्यादा है, इसका रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा है। जैसे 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 हम इसको बढ़ाएंगे तो इसका रेजिस्टेंस घटते जाएगा, वॉल्यूम बढ़ेगी और रेजिस्टेंस घटते रहेगा। तो जैसे ये आपका ये घूम रहा है तो ये जो है ना, इसके अंदर जो वाइपर लगा हुआ है या फिर ये इसके अंदर जो ब्रश लगा हुआ है वो कार्बन के इस फील्ड पे वर्क करता है और जैसे जैसे इसका रेजिस्टेंस, इसका रेजिस्टेंस आपका घटता रहेगा वैसे वैसे आपकी वॉल्यूम स्पीकर से आउटपुट ज़्यादा करेगी। रेजिस्टेंस घटने पर वॉल्यूम बढ़ेगी और रेजिस्टेंस बढ़ने पर वॉल्यूम कम होगी। ये आप यहाँ पर ध्यान से देख सकते हैं इस तरीके से। देखिए अभी यहाँ पर रेजिस्टेंस कितना है, इस यहाँ पर है रेजिस्टेंस हमारा, यहाँ पर यहाँ से हम चेक करते हैं, यहाँ पर रेजिस्टेंस हमारा है, देखिए इस तरीके से, ये देखिए यहाँ पर का रेजिस्टेंस है 215 किलो। अभी हमारी वॉल्यूम बहुत कम है, रेजिस्टेंस बड़ा है तो वॉल्यूम कम होगी और रेजिस्टेंस जैसे घटते जाएगा वॉल्यूम बढ़ते रहेगी, बढ़ते रहेगी, वॉल्यूम बढ़ते रहेगी। जब ये लास्ट तक पहुंच जाएगा तो वॉल्यूम इतनी ज़्यादा होगी कि वहाँ पर आपका स्पीकर फट भी सकता है। इसलिए एम्पलीफायर पे वॉल्यूम को बहुत ज़्यादा नहीं किया जाता, जितना ज़्यादा आप वॉल्यूम बढ़ाएंगे उतना रेजिस्टेंस घटते रहेगा और आउटपुट ज़्यादा देते रहेगा। तो इस तरीके से वाइपर इस फील्ड पे वर्क करता है। देखिए जितना घुमाएंगे आप उतना वहाँ पर वो करेगा। जो और जो वाइपर जो जुड़ा रहता है वो बीच की पिन से जुड़ा रहता है। देखिए मैं आपको वाइपर दिखाना चाहूँगा, ये देखिए, ये देखिए, ये जो बीच की पिन है, बीच की पिन है, वाइपर इस सतह से जुड़ा रहता है और वाइपर की एक पिन यहाँ पर काम करती है, इस तरीके से वर्क करती है। देखिए यहाँ पर देखिए ये पिन वाइपर के दो पिन है, एक ये है और एक ये, ये आपकी बीच वाली पिन से जुड़ी रहती है और ये बाहर वर्क करती है। देखिए यही रेजिस्टेंस को बढ़ाने या घटाने का काम करती है, इसलिए यहाँ पर देख सकते हैं, ये देखिए, ये देखिए इस तरीके से बढ़ाती या घटाती है रेजिस्टेंस को। अब आपको मैं इस तरीके से दिखाना चाहूँगा, ये देखिएगा यहाँ पर भी काम नहीं करेगा, यहाँ पर बिल्कुल जीरो है। अब मैं इसको वाइपर को इस जगह पे जोड़ता हूँ, देखिए ये देखिए, ये देखिए यहाँ पर भी फोकस करवा देता हूँ आपको थोड़ा सा, ताकि आपको थोड़ा सा अच्छा और क्लियर दिखाई दे। देखिए, देखिए मैं इसको घुमा रहा हूँ तो यहाँ पर वैल्यू चेंज हो रही है। देखिए तो देखिए अगर मैं इसको हटा देता हूँ तो जीरो आ जाएगा, भाई बीच वाले से इसका कनेक्शन हट गया है। आप वॉल्यूम Potentiometer को खोल के देख सकते हैं। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो रहा होगा, लेकिन समझना, समझाने के लिए मैं बहुत ही डीप मेथड का यूज कर रहा हूँ। मैंने कोई भी कोर्स नहीं किया है, बट आपको सिखाने के लिए हमेशा सरल और साधारण भाषा का इस्तेमाल करता हूँ। फिर भी किसी को दिक्कत हो रही हो तो यहाँ पर कमेंट कर सकते हैं। मे बी आप लोगों के, आप लोगों ने बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी, बट इस तरीके से आपको किसी ने भी नहीं सिखाया होगा। अब यहाँ पर इसलिए इसको variable resistance कहा जाता है। देखिए ये जो आपका potentiometer है, यही जो है टेक्नोलॉजी हमारे preset पे भी काम करती है। preset बोले तो जैसे कि आपने देखा होगा कुछ स्टेबलाइजर के बोर्ड आते हैं, कुछ एम्पलीफायर के बोर्ड आते हैं, तो वहाँ पर भी preset का इस्तेमाल होता है। अगर मेरे को यहाँ पर इमेज मिलेगी तो preset की इमेज यहाँ पर कॉर्नर पे आपको दे दूंगा। और वही एक और रेजिस्टेंस होता है जो आपका मिक्सचर पे लगा होता है, डीजे वाले इसको भली भांति जानते हैं। इस तरीके से एक नोब होती है, नोब को ऊपर या नीचे करने पर वॉल्यूम घटती है बढ़ती है, भले बेस हो भले ट्रेबल हो, इस तरीके से ऊपर नीचे इसको किया जाता है। ऐसा ही पुराने टेप रिकॉर्डर पर भी देखने के लिए मिलता था, उस पर भी इन्हीं प्रकार इसी प्रकार के मेथड का इस्तेमाल होता था। वो भी एक रेजिस्टेंस ही है, तो इसीलिए ये रेजिस्टेंस इसको कहा जाता है, यानी कि variable resistance कहा जाता है, क्योंकि इसकी वैल्यू को हम घटा या फिर बढ़ा सकते हैं मैनुअली। ये देखिए, ये आपके फ्रिज का थर्मोस्टेट है, फ्रिज का थर्मोस्टेट है। इसमें आप आपने देखा हो ना, इसको घटाने या बढ़ाने से आपका जो है कूलिंग का टाइम बढ़ता या फिर घटता है। इसके अंदर भी उसी प्रकार की टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया रहता है, ठीक है। तो ये जो थर्मोस्टेट है उसके अंदर भी वही टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है। और आपने जो छोटी छोटी इमरजेंसी लाइट होती है ना, उन पे देखा होगा जो अजीब टाइप के वहाँ पर potentiometer लगे रहते हैं। इसमें तो भाई कार्बन का फील्ड है जिसमें ब्रश काम करता है, और कुछ कुछ ऐसे भी होते हैं जिनमें रेजिस्टेंस लगी रहती है। वहाँ पर वो जो मेथड है वो भी इसी थ्योरी पे काम करता है, बस वहाँ पर रेजिस्टेंस का इस्तेमाल कर दिया गया रहता है, बाकी होता वो सेम है। अब मैंने यहाँ पर आपको डिटेल से खोल के दिखा दिया है। अब बात करते हैं, अगर आपका ये जो potentiometer है बार बार से कर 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 सा साउंड कर रहा है तो आपने इसे कैसे रिपेयर करना है। सिंपल सी यहाँ पर बात है, ये देखिए यहाँ पर कार्बन जमा हो जाता है। ये देखिए इस तरीके से कार्बन जमा हो जाता है। इसको आप किसी साफ कपड़े से इस तरीके से क्लीन कर लीजिएगा। यहाँ पर ये जो कार्बन का फील्ड है या तो कट जाता है या फिर यहाँ पर कार्बन जमा हो जाता है, तो इस तरीके से आप साफ कर लीजिएगा। यहाँ पर देखिए मेरे हाथ पे कालिक सी लग रही है, तो ये कार्बन साफ इस तरीके से करनी है। उसके बाद ये ब्रश के भी कार्बन थोड़ा सा क्लीन करने हैं, यानी कि ब्रश या फिर आप वाइपर उसको बोल दीजिए, इसके कार्बन क्लीन करने हैं। उसके बाद आपने इसको फिर से उसी तरीके से लगाना है जैसे आपने इसको निकाला था, बस इस तरीके से। और उसके बाद आपने फिर से इसको पैक कर लेना है। पैक करने के बाद ये फिर से वैसे ही वर्क करने लगे जैसे आपने पहले से खोला हुआ था। मैं अभी आपको यहाँ पर पैक करके पूरा यहाँ पर बिल्कुल इसे चलाकर दिखाऊंगा। ये देखिएगा, इसमें कोई भी बवाला नहीं है, आसानी से यह हो जाता है। काफ़ी बार क्या होता है ना, हमें हमारे पास वॉल्यूम स्विच नहीं होते हैं तो हम इसके अभाव में कुछ टाइम तक वेट करना पड़ता है, जिसके कारण हमें टाइम से रिपेयरिंग हम नहीं दे पाते हैं। तो इसके अभाव में आप यहाँ पर इसको दोबारा से रिपेयर कर सकते हैं। तो सॉरी, थोड़ा सा ब्लर हो गया। यहाँ पर देखिएगा आप, ये बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है। अब दोबारा से आप इसकी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले हम इसकी टोटल वैल्यू देखेंगे लास्ट की दो पिनों पे, ये टोटल इसकी वैल्यू है। अब इसको हम इस तरीके से इस्तेमाल करेंगे। आप अगर फर्स्ट और दूसरी पिन इस तरीके से अगर जोड़ते हैं तो यहाँ पर घटाने पर इसकी वैल्यू बढ़ेगी, इस तरीके से, इस तरीके से इसकी वैल्यू बढ़ेगी। ठीक है, अगर आप बीच की पिन के साथ लास्ट वाली पिन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो यहाँ पर फिर इस तरीके से वैल्यू इसकी बढ़ेगी और इस तरीके से इसकी वैल्यू घटेगी। अब मैं आपको इसकी पिन डिटेल्स भी हाथों हाथ बता देता हूँ। ये जो तीन पिन हैं क्या काम करती हैं। एम्पलीफायर पे ज़्यादातर इसका काम वॉल्यूम को घटाने या बढ़ाने या बेस को घटाने बढ़ाने का काम होता है। यहाँ पर देखिए फर्स्ट पिन से हमारा सिग्नल इनपुट होता है और दूसरे से आउटपुट होता है और लास्ट वाला हमारा ग्राउंड पे या फिर एम्पलीफायर की बॉडी से जुड़ा हुआ रहता है। जब आप इसमें कोई भी ब्लूटूथ वगैरह कनेक्ट करते हैं तो ब्लूटूथ वगैरह जो कनेक्ट करते हैं वहाँ से जो लेफ्ट या फिर राइट का जो भी सिग्नल आता है आप यहाँ पर इनपुट कराते हैं और सिग्नल फिर यहाँ से आउटपुट करता है और एम्पलीफायर के AUX point पर चला जाता है। उसके बाद यहाँ पर जब भी आप इसको वॉल्यूम को बढ़ाते हैं तब आपका वहाँ पर Volume Control होने लगता है। इस पर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया है, आप वहाँ पर देख सकते हैं। फिर से इसकी पिन डिटेल बता दूं, ये इनपुट, ये आउटपुट और ये ग्राउंड, इस तरीके से इसकी पिन डिटेल्स होती हैं। अगर आप यहाँ पर इस तरीके से बढ़ाना, इस तरीके से बढ़ाने वाला इसको करना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि उल्टे तरीके से वॉल्यूम बढ़े तो आपने यहाँ पे बिल्कुल उल्टे कनेक्शन करने हैं, इनपुट, आउटपुट और ये ग्राउंड। अगर आप इस तरीके से बढ़ाने वाला बनाना चाहते हैं तो इनपुट, आउटपुट एंड ग्राउंड, बस। बाकी बिल्कुल सेम मेथड इसमें होता है। डिटेल्स के लिए एक वीडियो दे दूंगा। ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर जरूर करना। मुझे नहीं पता कि मैंने आपको जो सिखाया है आपके समझ में आया भी हो या फिर ना हो, लेकिन जो मैंने सिखाया है वो ये पूरे यूट्यूब पे आपको ऐसी वीडियो कहीं भी नहीं मिली होगी। Thank you so much.